सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटस वीडियो को देखने के लिए अभी नहीं बताऊंगा कि हम किसके बारे में समझने बाले हैं तो पहले हम कुछ activities करते हैं उसके बाद हम पहुँचेंगे अपने topic पर तो let's start and understand with me question number A is match the picture's nouns on the left with the words on the right यानि आपको यहाँ पर left side पर कुछ nouns दे रखें अब चलो nouns को recap करके देखें क्योंकि हो सकता है किसी को याद हो या ना हो कि what is noun तो noun is the name of person, place, thing और animal और जो उनके naming words होते हैं उन्हें हम naming word कहते हैं चाए वो किसी person का नाम हो चाए किसी animal का नाम हो चाए किसी thing का नाम हो या फिर किसी place का नाम हो तो जो naming words होते हैं उन्हें हम कहते हैं noun क्या कहते हैं noun तो अब समझ में आया कि left side पे कुछ noun words हैं, यानि कोई think होगी, कोई person होगा, कुछ भी होगा, लेकि noun होगा, और उसको सामने वाले कॉलम में जो words हैं, सही appropriate words के साथ हमें match करना है, जैसे यहाँ पर एक करके आपको दे रखा है, एक example दे रखा है, जैसे bricks, bricks क्या होती है, hard, yes, फिर second is knife, knife होता है न, knife क्या होता है, sharp होता है, तो हमने उसको शाप के साथ match कर दिया, फिर है एक pillow, ये भी noun है, क्योंकि ये एक thing है, bricks, knife और pillow, ये तीनों ही noun है, क्योंकि ये एक things के नाम है, तो pillow क्या होता है, वो soft होता है, ऐसे ही cake, cake is also a thing, that is noun, तो cake क्या होता है, sweet, yes, फिर उसके बाद है plant, plant is also a thing, that is noun, plant क्या होता है, green, yes, and sun, sun is also a thing, तो thing कहा दीजिए, लेकिन वो noun ही है, तो sun क्या होता है, bright, bright के साथ हम इसको match कर देंगे, तो इस तरह से हम जो words है, जो noun है, उनको words के साथ match कर देंगे, तो इस से हमें क्या समझ में आया, कि the words on the right describes the picture, nouns on the left, यानि जो noun की pictures दे रखी हैं, left side पर, जो right वाले words हैं, जो दाईं तरफ आपके words हैं, वो उनको describe कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, describe, यानि उनके बारे में, कुछ हमें बता रहे हैं, जैसे pillow soft है, cake sweet है, knife sharp है, तो कुछ न कुछ noun या think के बारे में, हमें कुछ न कुछ information दे रहे हैं, तो इस से हमें ये समझ में आ रहे हैं, तो अब ही चलते हैं, question number B पर, question number B is, write the describing words for the following, you may use words from the box below, यानि यहाँ पर एक box दे रहे हैं, उसमें से आप words को choose कर सकते हैं, और हर question में, जो भी आप से पूछा कैया, उसको केवल describe करना है, उन words के through, ओके, तो let's start, यह यहाँ पर box बना हुआ है, इसमें से आपको words choose करने हैं, क्या करने हैं, words select करने हैं, तीन words बताने हैं, कि rose कैसा होता है, गुलाब का full कैसा होता है, pink, okay, yes, beautiful, yes, and fragrant, यानि खुश्बुदार होता है, है ना, तो यह तीनो words हमने, नीचे वाले box में से choose किये हैं, फिर second है, write three words to describe yourself, यानि आपको अपने बारे में बताते हुए, कोई तीन words जो नीचे box है, उसमें से select करनी है, तो confident, are you a confident, yes, you are a confident, energetic, आप energetic भी हैं, confident मतलब विश्वास से भरे हुए, और energetic मतलब खुब आपके अंदर, किसी चीज़ को करने के लिए energy है, और hard working, third is, write three words to describe your favorite food, यानि आपको अपने favorite food के बारे में, कोई three words उसी box में से choose करके लिखने हैं, तो क्या हो सकता है जो favorite food, cheesy, cheese से भरा हुआ, delicious, बहुत ही, मज़ेदार, और yummy, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल, जिसको खाके बहुत मज़ा आ जाए, तो ये आपके food के बारे में, three words describing words है, इसके बाद fourth है, write three words to describe your mother, या father, अपने father या mother के बारे में, three words आपको describe करने, जैसे, वो क्या है, वो supportive है, हमने यहाँ से इसको choose कर लिए, लिख दिया supportive, हमारी बहुत बात में सहायता करते हैं, हमें support करते हैं, हमारा बात कर समर्थन करते हैं, फिर दूसरा वो loving है, तो वो यहाँ से choose कर लिया, फिर वो caring भी हैं, और caring जो है, क्योंकि वो caring है, तो यह भी यहाँ पर लिखा हुआ हुआ caring, वो हमने यहाँ से इसको choose कर लिया, caring, यानि यह तीनों quality हमारे father या mother में हैं, यह रहा के caring, इसमें से हमने इसको choose कर लिया है, caring, फिर उसके बाद है last, write three words to describe the clothes that you are wearing, यानि जिस तरीके के clothes आप पहनते हैं, तो वो कैसे कैसे हो सकते हैं, तो इसी में से ही choose करना है इसी में से, तो जैसे वो है, यहाँ पर जो लिखा हुआ है, देखे, well stitched, well stitched होते हैं, यह रहा well stitched लिखा हुआ, यह रहा, यानि बिल्कुल अच्छे से सिले होते हैं, फिर, कुछी color का नाम लिख दीजिए, कि वो blue color के होते हैं, और clean भी तो होते हैं, जो आप clothes पहनते हैं, वो कैसे होते हैं, clean होते हैं, तो यह आपके clothes के बारे में, three describing words हैं, यानि आपके clothes के बारे में, कुछ पता रहे हैं हमें, information दे रहे हैं, so इसका मतलब यह हुआ, कि the words that are used to describe a noun, और pronoun are called adjectives, यानि जो words हमें noun या pronoun के बारे में, कुछ बताते हैं, उसको हम adjective कहते हैं, this is the, this is our topic of this worksheet, और यही हमारा आज का topic भी है, adjectives, इसलिए मैंने आपको पहले नहीं बताया था, अगर मैं पहले बता देता, तो शायद आपका मज़ा भी खतम हो जाता, और आपको समझ में भी नहीं आता, तो जो words, जैसे अभी हमने question number one में भी किया, और अभी हम two में भी कर रहे हैं, कि जो भी noun के बारे में, noun क्या है, person, place, thing or animal, उसके बारे में कुछ भी चीज़ बताए, कि वो अच्छा है, गंदा है, कुछ भी चीज़ बताए, तो that is called adjectives, ओके, समझ में आ रहा है, now the question number C, circle the adjectives in the passage, and fill them in blanks below, यानि अब एक passage आ रहा है, उसमें से आपको क्या करना है, जो adjectives हैं, यानि जो noun के बारे में हमें कुछ भी बता रहे हैं, उनको आपने circle करना है, और फिर उसको नीचे दिये गए box में हमें लिखना है, तो let's start with me, a little, देखिए, little को इन्होंने पहले से ही circle कर रखा है, आपकी example के लिए, a little boy named Raju, तो Raju तो noun है, इसको नहीं लिखना, इसके बारे में जो हमें information दे, वो word हमें करना है, राजू, एक लड़के का नाम राजू, put on his warm, warm jacket, jacket तो thing हो गई या निवो, jacket क्या हो गया noun, तो उसके बारे में जो बता रहा है, वो हो गया adjective, warm jacket, and went outside his cozy home, तो home क्या हुआ, home place होता है न, वो तो noun है, तो उसके बारे में बता रहा है, cozy का मतलब गरम-गरम सा, cozy, यह हो गया adjective, फिर उसके बाद है, it was a cold night, तो cold क्या हो गया, cold भी हमें night के बारे में बता रहा है न, तो यह भी adjective है, cold night, it was a cold night with a clear sky, sky के बारे में हमें कुछ बता रहा है, तो word is clear, तो यानि वो जो रात थी बहुत थंडी थी और बिलकुल clear sky के साथ थी The stars were bright देखिए stars क्या हो गए? नाउन हो गए? और bright, वो bright का जो बता रहा है कि वो stars कैसे थे? bright तो ये भी हमारा adjective हो गया क्योंकि stars कैसे थे? bright थे And he looked at the beautiful constellations और वो he कौन हो गया? He, यहाँ पर pronoun हो गया, मैंने last time आपको सिखाया भी था last time कि he क्या होता है? जो कि noun की जगे यूज़ हो रहा है, वो pronoun He looked the beautiful constellations तो तारों का सम्हू को बोलते हैं constellations और उसके बारे में क्या बता रहा है? beautiful तो beautiful भी adjective हो गया Suddenly, he saw a shooting star तो उसने एकदम अचानक क्या देखा? एक shooting star देखा He couldn't stop gazing at the sky and wandering at the beauty of the night sky तो वो अपने आपको रोक नहीं सका sky की तरफ देखने से और wandering at और वो निहारता रहा सारी रात उस night वाले sky को तो sky night तो देखिए night sky ये भी एक adjective word है Sky is the noun and night is the adjective तो इस तरह से ये वाले जो words हैं ये हमें in boxes में भी लिखनें जैसे little, warm, cozy, cold, clear, beautiful, bright, night और यहाँ पर हम एक और भी लिख सकते हैं जैसे यहाँ पर लिखा था shooting star तो ये भी हो सकता है वैसे तो तो अब इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे An adjective is usually placed before a noun तो आप हमेशा ये याद रखिएगा कि हमेशा जो adjective होता है वो कहाँ place होता है वो noun से हमेशा just before यानि just पहले होता है तो जैसे हमने अभी उपर आपको चिकाया है jacket क्या है? jacket noun है तो उससे just पहले कौन सा word है? warm warm, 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 warm jacket तो जो गर्म हो गया वो adjective हो गया तो इसलिए बताया गया है कि adjective जो होता है वो ज्यादा तर noun से just पहले लगा होता है तो now that's all for this worksheet अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा subscribe कीजिए, like कीजिए और बहुत ज्यादा share भी कीजिए और हां मेरे साथ इसी तरह worksheet को समझते रहिए लेकिन ध्यान और मन लगा कर पूरी मेहनत और लगन के साथ बढ़ते रहिए and if you want to protect from corona or covid-19 then wash your hands with soap and water regularly and क्योंकि जब तक कोई दवाई नहीं तब तक कोई धिलाई नहीं thank you very much